ड्राई पाउडर इनहेलर डीपीआई। आइए एक ड्राई पाउडर इनहेलर LUPIHALER के हिस्सों अथवा पुर्जों को समझने के साथ शुरू करते हैं। इस इनहेलर में तीन मुख्य भाग होते हैं: dust protecting cap, mouthpiece, capsule chamber अथवा कैप्सूल का खाना। LUPIHALER को उपयोग करने से पहले सुरक्षात्मक कैप को हटा लें। LUPIHALER को अपने हाथ में कसकर पकड़ें और माउथपीस को तीरों की दिशा में घुमाएँ। एक कैप्सूल लें और जैसा कि दिखाया गया है इसे कैप्सूल चेंबर में रखें। माउथपीस को बंद की दिशा में घुमाकर कैप्सूल चेंबर को बंद कर दें। LUPIHALER को सीधी खड़ी अवस्था में पकड़ें और लाल बटनों को अपने अंगूठे और तर्जनी उंगली के बीच रखें। तेजी से और कसकर दबाव डालते हुए दोनों लाल बटनों को एक साथ दबाएँ। इससे कैप्सूल चेंबर के अंदर स्थित कैप्सूल में छेद हो जाता है। अब आपका LUPIHALER उपयोग के लिए तैयार है। अपने मुँह से सांस बाहर छोड़ें। LUPIHALER को पकड़ें और माउथपीस को मुँह में रखें। इसे अपने होठों से पूरी तरह से ढक लें और इस प्रकार एक बढ़िया सील बना लें और अपने सिर को दिखाए गए के अनुसार हल्का सा झुका लें। एक नियत गति से और जितनी गहरी हो सकती हो सांस लें। चेंबर के अंदर स्थित कैप्सूल एक खड़खड़ की आवाज करता है। ये इस बात का इशारा है कि LUPIHALER आपके फेफड़ों के अंदर दवा पहुँचा रहा है। LUPIHALER को अपने मुँह से निकाल लें। अपनी सांस को 10 सेकंड तक या जितनी देर तक सुविधाजनक ढंग से रोक सकते हो रोकें। अपनी नाक के माध्यम से धीमे से सांस बाहर छोड़ें। माउथपीस को खोलें और खाली कैप्सूल को फेंक दें। यदि आपको कैप्सूल में थोड़ी दवा बची दिखाई देती है तो माउथपीस को बंद कर दें और चरण दोहराएँ। इनहेलेशन पूरा करने के बाद पानी से अपना मुँह खंगाल लें, लेकिन इसे निगले नहीं। LUPIHALER पर डस्ट प्रोटेक्टिंग कैप को वापस लगा दें। इसे पाउच में रख दें।